So hello guys, this is me Ankita and welcome to my channel A C eduhub. So ये है part five of your map series. इससे पहले चार पार्ट्स बनाया, अगर आपने नहीं देखा तो जाके ज़रूर देखिए, उसकी एक पूरी सीरीज़ एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी मेरे चैनल में आपको। तो फर्स्ट के जो तीन वीडियोस थे वो रिगार्डिंग टू इंडिया मैप थे एंड फोर्थ पार्ट से हमारा शुरू हो रहा है वर्ल्ड मैप। इससे पहले पार्ट में हमने प्राइमरी एक्टिविटीज़ के मैप्स देखे थे एंड इस पार्ट में हम देखने वाले हैं सबसे major important maps, that is of major seaports, major airports as well as inland waterway. तो इस वीडियो को पूरा देखना, पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो यार आपके सामने है अभी वर्ल्ड मैप एंड इसमें ऑलरेडी मार्क कर रखा है जो मेजर एयरपोर्ट्स वगैरह है, बट मैं ट्राई करूँगी इस वीडियो के थ्रू ताकि आपको ऐसे समझाऊँ कि ताकि आपको थोड़ा सा भी हो एग्ज़ाम में याद रहे कि यहाँ पे अगर मार्क है तो यहाँ पे कौन सा एयरपोर्ट होगा। ठीक है, आपके जो वर्ल्ड मैप आएंगे उसमें क्या होंगे आपको ऑलरेडी पता है कि बस मार्क किया हुआ होगा, आपको प्लेस के नेम लिखने पड़ेंगे। ठीक है, तो जस्ट फंडा ये है कि प्लेस के नेम कैसे याद रखा जाए। ओके, तो फर्स्ट हम करते हैं कि एक एक कंट्री का देखेंगे, एक एक कॉन्टिनेंट का देखेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट अगर हम जाए अमेरिका में, ठीक है, तो फर्स्ट हम अमेरिका से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो है देखो, यहाँ पे एक लाइन बनी हुई है ना, यहाँ पे जो है ये है वैंकूवर। ठीक है, major seaport है ये वैंकूवर। ठीक है, अब इसको यार कैसे याद रख सकते हो आप <clears throat> देखो अब यहाँ पे वैंकूवर है तो वैंकूवर किससे शुरू होता है, वी से। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे एक we type का तो हल्का बन रहा है। ठीक है, यहाँ पे एक लाइन है एंड यहाँ पे एक लाइन है। ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सा डेविएट करके ऐसा बना सकते हैं, इस लाइन को ऐसा एक we type का बन रहा है, तो यहाँ पे आप वैंकूवर लिख सकते हैं। ठीक है, बस आप इतना याद रखें, ये जो जॉइंट है ना, ये जो ये लाइन बनी है इसके जो जॉइंट है यहाँ पे क्या है, वैंकूवर। ठीक है, तो अभी इतनी बार इतनी बार प्री बोर्ड्स वगैरह हुई है आपकी, आपको ये नाम तो ऑफकोर्स ही बात है याद हो जाना चाहिए। Vancouver is very important seaport जो बहुत पूछा जाता है। ठीक है, तो ये है वैंकूवर। अब इसके साइड में आप यहाँ पे आ जाओ तो आप यहाँ पे क्या है, न्यू ऑरलियंस। ठीक है, अब न्यू ऑरलियंस, अब यहाँ पे देख सकते हो चीज़ जो है नीचे जा रही है, मींस आप थोड़ा सा ऐसा अंदाज़ा लगा सकते हो तो कि कुछ जो है ये न्यूली ग्रो कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे नीचे न्यूली कुछ ग्रो कर रहा है तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, न्यू ऑरलियंस। ठीक है, न्यू से थोड़ा सा आप इसको रिलेट कर लेना, न्यू ऑरलियंस। ओके, एंड इसके बिल्कुल साइड में है सैन फ्रांसिस्को, बहुत ज़्यादा फेमस नाम है वहाँ की सैन फ्रांसिस्को। ये जो चीज़ है ये वैंकूवर, न्यू ऑरलियंस एंड बीच में क्या है, सैन फ्रांसिस्को। तो यहाँ पे जो मार्किंग आएगी ये क्या होगी, सैन फ्रांसिस्को।
देखो ये यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, तो कैंसर में सी आता है पहले, ठीक है, एंड सैन फ्रांसिस्को में एस आता है पहले, ठीक है, एंड सी एंड एस अगर आप थोड़ा सा सुनो तो थोड़ा सा आप सिमिलैरिटीज़ में सी एंड एस, ठीक है, सी एस थोड़ा सा इसको मतलब क्या कर लेना आप, थोड़ा सिमिलर करने की कोशिश करना है। आप देखना जहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लिखा हुआ है, सी लिखा हुआ है, यहाँ के सामने क्या होगा, सैन फ्रांसिस्को, ठीक है, क्या होगा, सैन फ्रांसिस्को। तो Vancouver, New Orleans as well as San Francisco, ख़त्म। उसके बाद आगे जाओ तो बीच में है कोलोन, ठीक है, कोलोन क्या कर रहा है, दोनों को ज्वाइन करने की कोशिश कर रहा है, तो ये क्या हो गई, कोलोन, ठीक है। अब नीचे आप आ जाओ, यहाँ पे ये है South America, okay, South America में वेलप्राइसो यहाँ पे है मोस्ट इंपॉर्टेंट seaport वेलप्राइसो। अब देखो यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे अगेन एक वी बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे अगेन एक वी बन रहा है, तो ये वाला क्या हो गया, वेलप्राइसो। यहाँ पे वेलप्राइसो याद रखना है, यहाँ पे वैंकूवर याद रखना है, ठीक है। वैन के ऊपर कवर लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे होता है ना बर्फ़ बर्फ़ पड़ती है, इसलिए वो जो वहाँ पे जो कार वगैरह होती है उसमें भी एक बर्फ़ की जो है लेयर जम जाती है, कवर हो जाता है, तो वहाँ पे वैंकूवर। यहाँ पे क्या है, वेलप्राइसो, ठीक है। यहाँ पे है रियो डे जेनेरो, बहुत फेमस नाम है, आपने सुना होगा रियो, रियो डे जेनेरो काफ़ी बार। तो यहाँ पे जो ये ये वाला जो पार्ट है देख सकते हो, एक कैविटी सा है, यहाँ पे क्या है, रियो डे जेनेरो, ठीक है। इसके बाद हम यूरोप में बढ़ते हैं, ठीक है। यूरोप में देखें तो यूरोप में फर्स्ट है यहाँ पे लंदन, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम का कैपिटल क्या है, लंदन, इतना तो याद रहेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप चले जाए, अगर यहाँ पे मार्किंग आ गई तो आपको क्या लिखना है, नॉर्थ केप। नॉर्थ केप क्यों लिखना है, देखो यहाँ पे कहाँ पे मार्किंग है, नॉर्थ पे मार्किंग है, ठीक है। अब नॉर्थ के ऊपर क्या लगा हुआ है, कैप लगा हुआ है, ठीक है, एक ऊपर कैप लगा हुआ है, इसलिए आपको यहाँ पे क्या लिखना है, नॉर्थ फिर केप, ठीक है, कैप की जगह केप, ओके। तो लंदन हो गया, नॉर्थ केप हो गया। अब यहाँ पे आ जाओ, ये जर्मनी है, जर्मनी पे कोई सीपोर्ट आ गया तो आपको इसमें हैमबर्ग लिखना है। हैमबर्गर सुना होगा, हैमबर्गर, ओके, तो हैमबर्गर की जगह हैमबर्ग लिख देना, ठीक है, बर्गर मत लिख देना पूरा, ठीक है, नहीं तो एग्जामिनर को खाने का मन हो जाएगा, वो मार्क्स नहीं देगा, ठीक है। तो बस हैमबर्ग लिखना, ठीक है, ताकि उसको भूख ना लगे, तो हैमबर्ग लिखना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद नीचे आ जाओ अफ्रीका में, ठीक है। अफ्रीका में यहाँ पे सुएज कनाल है, सुएज सुएज है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सुएज लिख देना है, ओके। जस्ट इसके नीचे क्या है, एडन, जस्ट इसके नीचे क्या है, एडन, ठीक है। तो आप इतना याद रखो, यहाँ पे ऊपर सुएज कनाल है, नीचे सुएज कनाल की एड चल रही है, ठीक है। तो सुएज कनाल की एड चल रही है, ए डी एड, उसके साथ और दो वर्ड यूज़ कर दो, एडन, ठीक है। सुएज कनाल नीचे एडन, ठीक है, सुएज कनाल की ऐड चल रही है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, that is Durban, ठीक है। ऐड कहाँ पे चल रही है, दूरदर्शन पे ऐड चल रही है, ठीक है। एंड दूरदर्शन पे ऐड चल रही है एंड सब कैप पहन के वहाँ पे बैठ के देख रहे हैं, ठीक है। इतने याद रखो। यहाँ पे सुएज कनाल है, यहाँ पे उसकी ऐड चल रही है, कहाँ पे ऐड चल रही है, दूरदर्शन पे ऐड चल रही है, जहाँ पे दूरदर्शन से दूर ले लो, ठीक है, दुर्बन आ गया। एंड नीचे ये तो है केप टाउन, ठीक है। सब कैप पहन के वो दूरदर्शन में ऐड देख रहे हैं, इसलिए केप टाउन, कैप से केप, ठीक है। एंड केप टाउन ये याद रखना, ये नीचे जो है ये केप टाउन है, ठीक है। इसके सामने दूरदर्शन है, एडन है एंड सुएज कनाल है, ठीक है। I hope इतना क्लियर है। इसके बाद आ जाओ इंडिया के आसपास, ठीक है। इंडिया के आसपास तो बहुत ईजी है याद रखना। यहाँ पे कोलकाता है हमारा, यहाँ पे कराची पोर्ट, ठीक है, पाकिस्तान में है ये, तो भूल तो नहीं पाओगे आप शायद, ठीक है। कराची पोर्ट है, इंडिपेंडेंस के बाद ये जो है वहाँ पे चला गया था, तो बहुत बड़ा नुकसान भी हुआ था हमें, ठीक है। तो ये कराची, ठीक है, ये है कोलंबो नीचे, ओके। ये श्रीलंका का जो कैपिटल है ये है कोलंबो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे हांगकांग, ठीक है। हांगकांग पे डिज्नीलैंड भी है, ठीक है। आप इतने याद रखना, कैलकाटा के सामने ही है बिल्कुल, मतलब आगे आगे जाते जाओ, ठीक है। दिखता आगे है बट जाने में इतना पास नहीं है, तो ये आगे आगे आते जाओ, वहाँ पे हांगकांग डिज्नीलैंड। इसके ऊपर शंघाई, जहाँ पे ड्रैगन वैगन दिखता है, शंघाई हो गया, ठीक है। एंड साथ में योकोहामा है, ठीक है। तो साथ में क्या है, शंघाई के एकदम सामने क्या है, योकोहामा, जो कि जापान में है। तो योकोहामा, हांगकांग एंड शंघाई, ठीक है। शंघाई हांगकांग याद रखना, कोलकाता के आसपास सामने है, ठीक है। तो इतना हमारा कवर हो गया, ठीक है, हमने पूरा कवर कर लिया। अब आ जाओ थोड़े ये दूर में जो महाशय बैठे हुए हैं ऑस्ट्रेलिया, इनके ऊपर आ जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पर्थ, ठीक है। सबसे पहले ये जो मुंह बढ़ा के यहाँ पे बैठा हुआ है ये है पर्थ। इसके सामने थोड़ा सा आ जाओ तो सिडनी आ गया, ठीक है, सिडनी आ गया, ओके। एंड इसके सामने क्या है, मेलबर्न। पर्थ आ गया पहले, उसके बाद सिडनी आ गया एंड इसके बाद क्या आ गया, मेलबर्न। पहले पी से है पर्थ, सिडनी एस से सिडनी, उसके बाद एम से मेलबर्न। अब देखो ये याद रख सकते हो बहुत इजीली। पी से कोई दोस्त होगा आपका तो उसका नाम रख लो, पी से कोई जान पहचान का होगा उसका नाम रख लो, एस से कोई जान पहचान का है तो रख लो, एम से कोई है तो रख लो, ठीक है। जैसे कोई भी दोस्त का नाम लग आप रख सकते हो, जैसे पी से परिणीति, ठीक है, एस से मान लो वो सुबह मार्केट गई, ठीक है, परिणीति सुबह मार्केट गई, पर्थ, सिडनी एंड यहाँ पे मेलबर्न, ठीक है। बस पोजीशन याद रखना किसके बाद कौन सा आता है, ठीक है।
सेंस बन रहा है। मैं एक्चुअली ये बोलने चा, बोलना चाह रही हूँ कि जो है फर्स्ट लेटर जो है, फर्स्ट अल्फ़ाबेट जो है, उससे आप कोई नाम कोई नाम सोच सकते हैं, ठीक है, उससे कोई भी चीज़ सोच सकते हैं जिससे आप रिलेट कर पाए, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पे ऑकलैंड। अब ये जो ऑकलैंड है आपके सिलेबस में नहीं दे रखा है, ठीक है, बट फिर भी देख लो, अगर आ गया तो यहाँ पे ऑकलैंड लिख के आ जाना, ठीक है। ये थोड़ा सा ऑकवर्ड है, साइड में बैठा हुआ है, इसलिए इसका नाम है ऑकलैंड, ठीक है। तो ये है पूरा आपका जो है सी पोर्ट, ठीक है। अच्छे से इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करो, अच्छे से आपका हो जाएगा। इसके बाद एक और चीज़ देख लेते हैं, वो है inland waterways. तो इनलैंड वाटरवे यहाँ पे हमने देख लिया सुएज कनाल, ठीक है। यहाँ पे कौन सा है, पनामा। यहाँ पे आप कोलोन देख पा रहे हो, तो यहाँ पे जो है ये है पनामा कनाल, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया एक इनलैंड वाटरवे। एक है राइन वाटरवे, तो राइन है जो आपका जर्मनी है यहाँ के, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइन वाटरवे है। एंड यहाँ पे जो देख सकते हो ये जो है सेंट लॉरेन वाटरवे है, ठीक है। तो ये हो गए आपके चार inland waterways. सो इसके बाद हम देखते हैं जो है आपका एयरपोर्ट, ठीक है। यहाँ पे भी आपको कुछ कुछ नेम सेम मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट हम शुरू करते हैं हमारे अमेरिका भाई साहब से। तो यहाँ पे क्या है, न्यूयॉर्क, ठीक है। यहाँ पे क्या है, न्यूयॉर्क। अब देखो न्यूयॉर्क आप ऐसे याद रख सकते हो, ये जो पानी है, ठीक है, यहाँ पे जो भी रिवर वगैरह है, इसके बिल्कुल सामने क्या है, न्यूयॉर्क, कोई न्यू सिटी बसी हुई है, इसलिए इसका नाम न्यूयॉर्क है, ठीक है। कोई न्यू सिटी बसी हुई यहाँ पे न्यूयॉर्क। इसके बिल्कुल सामने है शिकागो, जहाँ पे क्या है, विवेकानंद ने अपनी स्पीच दी थी, ठीक है। ये है शिकागो, तो इसको तो बिल्कुल नहीं भूलना। यहाँ पे है न्यूयॉर्क, इसके सामने ये पानी के सामने क्या है, शिकागो, एंड पानी के इस साइड क्या है, न्यूयॉर्क, ठीक है। न्यू ऑरलियंस मैंने अभी आपको बताया कि एक मान लो कि यहाँ पे एक आउटग्रोथ हो रहा है, मीन्स यहाँ पे कुछ निकल रहा है, कुछ न्यू चीज़ें बस रही है, इसलिए इसका नाम न्यू ऑरलियंस यहाँ पे साइड पे लिख देना, ठीक है। यहाँ पे है मेक्सिको सिटी। ये जो जगह है, ये जो पूरी कंट्री है, ये है मेक्सिको एंड इसका कैपिटल है मेक्सिको सिटी यहाँ पे, ठीक है। तो हमारे ये वाला हो गया, यहाँ पे न्यूयॉर्क, यहाँ पे न्यू ऑरलियंस, यहाँ पे शिकागो, यहाँ पे मेक्सिको सिटी, ठीक है। उसके बाद नीचे आओ साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका में ये जो बीच वाली कंट्री आपको दिख रहा है ना, ठीक है, बीच वाली कंट्री, ये क्या है, बोगोटा। बीच में है इसलिए Bogota, B for beach, B for Bogota, ठीक है। बीच में मीन्स मिडिल में, ठीक है, कोई और मतलब मत निकाल लेना इसका, बीच में मतलब मिडिल में। तो बोगोटा जो है मिडिल में है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, ब्राज़ीलिया, थोड़ा सा ऊपर, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर जो है ब्राज़ीलिया है। तो यहाँ पे मार्क आएगा ऑफ major airport, ठीक है, एयरपोर्ट्स का अलग है, सीपोर्ट का अलग है, याद रखना, ठीक है। ब्राज़ीलिया ये यहाँ पे याद रखना। यहाँ पे क्या है, बुएनोस एयर्स, ठीक है, एयरपोर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मार्क आएगा आपको क्या लिखना है, बुएनोस एयर्स, ठीक है, Aires is equal to airport, Buenos Aires, ठीक है। यहाँ पे हमने पढ़ा था वेलप्राइसो था, जो कि सीपोर्ट है, यहाँ पे क्या है सैंटियागो, ठीक है। Tiago Messi I think Messi के बेटे का नाम है, ठीक है, तो उससे भी जो जो जानते हैं उससे याद रख सकते हैं। बाकी यहाँ पे क्या है सैंटियागो, ठीक है, तो एयरपोर्ट है तो इसलिए यहाँ पे बुएनोस एयर्स, सैंटियागो, यहाँ पे बोगोटा, ब्राजीलिया। जो मेन प्रॉब्लम जो बच्चों को आती है वो ये है कि वो सी पोर्ट एंड एयरपोर्ट में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, कि सी पोर्ट में कौन सा था, एयरपोर्ट में कौन सा था। इस ये कैसे आएगा आपका, थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, थोड़े से नाम जो है याद रखा करो, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो था वो वैंकूवर था सी पोर्ट में, ठीक है, बट यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे शिकागो है, न्यूयॉर्क है, न्यू ऑरलियंस दोनों में आ रहा है, ठीक है, मैक्सिको सिटी है, यहाँ पे बोगोटा वगैरह। थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, दो तीन बार आ जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं यूरोप में, यूरोप में अगेन लंदन, लंदन तो यू के का जो कैपिटल है लंदन, यहाँ पे एयरपोर्ट में भी है, सीपोर्ट में भी है। पेरिस फ्रांस का कैपिटल, ठीक है, पेरिस तो बहुत फेमस है भाई, तो ये हो गया पेरिस। इसके बाद है जर्मनी में बर्लिन, ठीक है, बर्लिन वॉल वगैरह आपने पढ़ा होगा पॉल साइंस में, तो ये है यहाँ पे बर्लिन, ठीक है, ये जो उठा हुआ है यहाँ पे इसके सामने है बर्लिन, पेरिस, इसके बाद लंदन, ठीक है, यहाँ पे क्या है मॉस्को, ठीक है, यहाँ पे क्या है मॉस्को, ठीक है। एंड या यहाँ पे आओ तो यहाँ पे क्या है रोम, ये है इटली का कैपिटल, ठीक है। अब देखो एयरपोर्ट जो है ना, इसको एक और चीज़ से भी आप थोड़ा याद रख सकते हो। यहाँ पे जो एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट कहाँ पे होता है, कैपिटल में होता है या फिर किसी मेजर सिटी में होता है, ठीक है, जो बहुत पॉपुलर सिटी है, बहुत डेवलप्ड सिटी है, वहाँ पे होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो आपको दिखेगा ना, जैसे कैपिटल है ना, पेरिस कैपिटल है, मॉस्को कैपिटल है, बर्लिन कैपिटल है, रोम कैपिटल है, तो आपको कैपिटल्स के नाम बेसिकली वहाँ पे लिखना है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है Jeddah, J E D D A, बीच में एक जिद्दी सा बैठा हुआ है जेड्डा, ठीक है। नीचे क्या है एडन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तो आपको पता है मुंबई, फिर यहाँ पे चाइना का कैपिटल बीजिंग, टोक्यो जापान का कैपिटल, यहाँ पे साइड में एक व्लादिवोस्टोक है एंड यहाँ पे एक इरकुत्स्क है, ठीक है। आ, क्या बोलते हैं इसको, मैं ठीक से इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाती, पता नहीं क्या है ये, इरकुत्स्क, टस्क, कुछ भी जो आप आ, आपको पता है, ठीक है। तो ये क्या इरकुत्स्क है। इसके बाद जो है यहाँ पे व्लादिवोस्टोक है, ठीक है, आपने ट्रांस साइबेरियन रेलवे में भी पढ़ा होगा। यहाँ पे टोक्यो जापान का कैपिटल, ओके। इसके बाद यहाँ पे ऊपर है डार्विन, ठीक है, ऊपर क्या है डार्विन, ऊपर कौन है, डॉन बैठा हुआ है, ठीक है, डॉन बैठा हुआ है ऑस्ट्रेलिया के ऊपर में, जहाँ से फ्लाइट्स जाती है, तो ये क्या है डार्विन, ठीक है, तो D for Don, D for Darwin, okay. And यहाँ पे न्यूजीलैंड पे क्या है वेलिंगटन, ठीक है, सब कुछ बढ़िया इनका वेल है, ठीक है, वेलिंगटन।
तो ये हो गए आपके सारे एयरपोर्ट्स, ठीक है। तो आप बहुत आसानी से इसको याद रख सकते हैं। जैसे एयरपोर्ट्स है उसमें मेजरली क्या नाम होते हैं जो कि कैपिटल्स है, ठीक है। बुएनोस एयर्स भी कैपिटल है, ब्राज़ीलिया कैपिटल है, सैंटियागो कैपिटल है, बोगोटा कैपिटल है, ठीक है। यहाँ पे सारे जो है कैपिटल कैपिटल के नेम लिखे हुए हैं एंड जो इंपॉर्टेंट वहाँ की सिटीज़ है उनके नेम लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इनको दो तीन बार प्रैक्टिस करना अच्छे से हो जाएगा। अगर याद नहीं रहता तो आप कुछ फ़नी वे में इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। आप अपने खुद से भी कुछ बना के याद रख सकते हैं। So that is it for the video. I hope you like this video. आप यहाँ पे देख सकते हैं major seaport, airport and inland waterways जो है हमने कवर कर लिया। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड uh, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Till then stay tuned, bye bye.